दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। अवध विश्वविद्यालय b.Ed second year students के लिए बहुत ही खास ये वीडियो होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में हम बात करेंगे आपके थर्ड पेपर समसामयिक भारतीय शिक्षा चिंता एवं मुद्दे contemporary Indian education concern and issue के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। और एक दो क्वेश्चन नहीं, तीन यूनिट, यूनिट वन, टू और फोर, इन तीन यूनिट ऑलमोस्ट हम लोग आधा सिलेबस आज कवर अप करने वाले हैं। कम से कम इससे आपके चालीस नंबर और अधिकतम आपके साठ नंबर यहाँ से इसी प्रश्न से पूछे जाएंगे। तो क्या है वो प्रश्न और कौन-कौन से है वो क्वेश्चंस, क्या है सिलेबस, कंप्लीट एनालिसिस करने वाले हैं पेपर थर्ड के इन तीन यूनिट्स की। तो सबसे पहले शुरू करते हैं सिलेबस से। तो देखिए सिलेबस आप देख लीजिए। तो दोस्तों ये देखिए, पहले तो ये अपना Telegram group है, इस चैनल का Telegram group है। यहाँ पे b.Ed second year के ऑलमोस्ट छः सौ, साढ़े छः सौ बच्चे हैं। आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। तो चलिए हम यहाँ पे एक चीज़ करते हैं, हम यहाँ पे फाइल पे आते हैं और यहाँ का सिलेबस देखते हैं। तो जब b.Ed second year अवध विश्वविद्यालय के आप सिलेबस देखेंगे तो सिलेबस में आप पाएंगे कि जो आपका थर्ड सब्जेक्ट्स है, थर्ड सब्जेक्ट्स कौन सा, contemporary Indian education concern and issue. आपके थर्ड सब्जेक्ट्स को हम आज एनालिसिस करने वाले तीन यूनिट की। तो यूनिट वन देखिए, सबसे पहले यूनिट वन में आपको क्या पढ़ना है और फिर हम देखेंगे क्वेश्चन कैसे आते हैं। तो यूनिट वन में आपको पढ़ना है concept, aims and characteristics of the education in Vedic, Buddhist and Islamic era. कहने का क्या मतलब है दोस्तों, इसी चीज़ को मैंने यहाँ पे आसान भाषा में लिख दिया कि आपको पूरे फर्स्ट यूनिट में क्या पढ़ना है और क्या चीज़ है। देखिए यूनिट वन में तीन मुख्य प्रश्न आपके यही हैं कि बौद्धिक कालीन शिक्षा, मुस्लिम कालीन शिक्षा और वैदिक कालीन शिक्षा। इन तीन कालीन शिक्षाओं के आदर्श, उद्देश्य और विशेषताओं के बारे में बताना है। देखिए most most and most important प्रश्न, आप इन तीन प्रश्न को देखिए रटने वाला काम मत करिएगा, समझने वाला काम करिएगा, क्योंकि एग्जाम में आपको अपने शब्दों में लिखना है और आपको बखूबी अनुभव हो गया होगा आपके फर्स्ट ईयर के एग्जाम से। तो बस समझने का काम करिए कि बौद्धिक कालीन शिक्षा, मुस्लिम कालीन शिक्षा, वैदिक कालीन शिक्षा के आदर्श, उद्देश्य और विशेषताएं क्या हैं। कभी-कभी इनके गुण और दोष पूछ देता है, तो अगर आप आदर्श और विशेषताएं, उद्देश्य जानते हैं तो आराम से अपने शब्दों में इनके गुण और दोष लिख लेंगे। तो दोस्तों फर्स्ट यूनिट खत्म, इन तीन प्रश्न को पढ़िए, आपके कम से कम पंद्रह नंबर आपके इसी से आ जाएंगे। ठीक है, एक बार रिपीट कर दूं और चलते हैं सेकंड यूनिट की तरफ। बौद्धिक कालीन शिक्षा के आदर्श, उद्देश्य, इनकी विशेषताओं पर प्रकाश डालिए, या फिर सवाल इस तरह से पूछा जाए कि मुस्लिम कालीन शिक्षा की विशेषताओं का वर्णन करिए, कभी-कभी इनके आदर्श और उद्देश्यों का वर्णन करिए। मतलब सवाल इन्हीं से बनाया जाता है, कैसे भी तोड़ मरोड़ के बनाए, नए तरीके से बनाए। जैसे वैदिक कालीन शिक्षा के क्या उद्देश्य हैं, इसकी व्याख्या करिए। तो इस प्रकार से सवाल इसी में से आपके यूनिट फर्स्ट में से b.Ed second year के थर्ड पेपर में बनने वाले हैं इसी प्रश्न से। अब चलिए दोस्तों देखते हैं यूनिट टू की तरफ। यूनिट टू बहुत ही आसान और बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही इंटरेस्टिंग। मैं कहूँ एग्जाम पॉइंट्स ऑफ व्यू को छोड़ दें फिर भी हर एक स्टूडेंट को ये चीज़ें पढ़नी चाहिए। वो क्या है देखिए चार्टर एक्ट 1813, चलिए इसको समझने से पहले हम एक बार फिर से सिलेबस देखेंगे, ठीक है। सिलेबस कहाँ से देखेंगे, चलिए उसी Telegram group में चलते हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये रहा सिलेबस, ठीक है। सिलेबस को देखेंगे और सिलेबस को समझेंगे। तो सेकेंड यूनिट की हम बात कर रहे हैं, तो सेकेंड यूनिट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस क्या हैं और किससे प्रश्न आते हैं, आप ये सेकेंड यूनिट को समझिए। देखिए सेकेंड यूनिट में क्या है, सेकेंड यूनिट में आप यहाँ पर ध्यान से देखिए, यहाँ पे है education in pre independence era, मतलब आज़ादी से पहले शिक्षा में क्या क्या बदलाव हुए, शिक्षा का स्वरूप कैसा था, उसके बारे में यहाँ पे पढ़ना है, ठीक है। इसमें मुख्य बिंदु क्या है, एक चार्टर्ड एक्ट 1813, मैकाले मिनट यानी कि मैकाले का विवरण पत्र, नेक्स्ट है वुड्स डिस्पैच यानी कि वुड्स का घोषणा पत्र, और नई एजु, नेशनल एजुकेशन मूवमेंट, राष्ट्रीय शिक्षा आंदोलन, और गोखले बिल और गोखले बिल और वर्धा शिक्षा योजना, ठीक है। इसी को आसान भाषा में समझते हैं यहाँ पे कि क्या पढ़ना है आपको सेकंड यूनिट में, चार्टर एक्ट, ठीक है। चार्टर एक्ट 1813 ईस्वी में ब्रिटिश पार्लियामेंट के द्वारा एक एक्ट जारी किया गया, जिसमें कहा गया कि उस समय की तत्कालीन ईस्ट इंडिया कंपनी भारत पे, भारत की शिक्षा पे 1 लाख रुपए खर्च करेगी, ठीक है। और इसी को लेकर विवाद हो गया, ठीक है। इसको मैं पढ़ा नहीं रहा हूँ, मैं आपको चीज़ें समझा रहा हूँ कि चार्टर एक्ट आपको पढ़ना है और मैकाले से विवरण पत्र, ठीक है। और इसी चार्टर एक्ट की वजह से एक विवाद हो गया जिसे प्रज्ञा सॉरी प्राच्य पश्चात विवाद कहते हैं, और उसी को हल करने के लिए मैकाले ने एक विवरण पत्र जारी किया। लेकिन यह विवरण पत्र टोटली अंग्रेजों के पक्ष में था, अंग्रेजी शिक्षा के पक्ष में था, तो यहाँ से संभावना यहाँ से सही नहीं हो पाई। उसी को सिद्ध करने के लिए ठीक है, फिर उसके बाद दूसरे तरीके से मैकाले के विवरण पत्र के बाद दूसरे तरीके से उसको सुलझाया गया, तो वो दूसरी चीज़ है। वुड का घोषणा पत्र, वुड का घोषणा पत्र मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। वुड्स डिस्पैच, वुड्स डिस्पैच ने एक घोषणा पत्र जारी किया, एक आ, उस समय के तत्कालीन गवर्नर जनरल को एक आ, सुझाव और मशवरा दिया कि भारतीय शिक्षा में आप कैसे तब्दीली ला सकते हैं, चेंजेस ला सकते हैं भारतीय शिक्षा को सुधार करने के लिए। नेक्स्ट है नेशनल एजुकेशन मूवमेंट, राष्ट्रीय शिक्षा आंदोलन। I am so sorry to say, मैं आपको पढ़ाने की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं आपको बस ये बता रहा हूँ कि आपको पढ़ना क्या है, क्वेश्चंस आपके क्या क्या इंपॉर्टेंट है, ठीक है। राष्ट्रीय शिक्षा आंदोलन, नेशनल एजुकेशन मूवमेंट और गोखले बिल और वर्धा शिक्षा योजना। मैं आपको जब question paper दिखाऊंगा इसी में से प्रश्न बने और भर भर के प्रश्न बने हैं। यकीन मानिए ये क्वेश्चन, यह यूनिट इतना इंपॉर्टेंट है कि कम से कम आपको यहाँ पे 20 नंबर इस यूनिट से मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट मूव करते हैं फोर्थ यूनिट की तरफ। फोर्थ यूनिट में आपको क्या पढ़ना है, पहले एक बार सिलेबस देख लेते हैं, फिर इस वीडियो को खत्म करेंगे question paper देख के साथ कि लास्ट ईयर के question paper में कितने प्रश्न आए थे। तो यहाँ एक बार सिलेबस पे नजर डालिए, मैं किसकी बात कर रहा हूँ। अब फोर्थ यूनिट पे आप नज़र डालेंगे तो फोर्थ यूनिट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपसे क्या बनते हैं, ठीक है। पहली बात तो ये कि ये जो तू TikTok, oh sorry I am so sorry, थोड़ा सा ध्यान भटक गया। पहली बात ये कि एजुकेशन टू लिव टुगेदर, एक साथ शैक्षिक शिक्षा कैसे आप हासिल कर सकते हैं, इसके बारे में आपको एक लेख लिखना है, ठीक है, इसके बारे में आपको बताना है। पीस एजुकेशन, शांति शिक्षा क्या होती है, शांति शिक्षा, जेंडर इशू, लैंगिक विभेद क्या है, क्या मसले हैं, और इंक्लूसिव एजुकेशन, समावेशी शिक्षा, अपने शब्दों में इसको समझते हैं, ठीक है। अपने शब्दों में अगर आप बात करेंगे तो अपने शब्दों में इसको कहते हैं ये चीज़ चार पॉइंट कि साथ रहने की शिक्षा, शांति शिक्षा, जेंडर इशू और इंक्लूसिव एजुकेशन यानी कि समावेशी शिक्षा। थोड़ा सा मैं बता दूं ताकि आपको चीज़ें समझ में आ जाए कि पढ़ना क्या है। पहले शुरुआत करते हैं शांति शिक्षा। शांति शिक्षा का सीधा कनेक्शन किससे है? अहिंसावादी से। मतलब एक, एक ऐसी शिक्षा कि विद्यार्थियों को यह सिखाए कि संपूर्ण राष्ट्र एक है, संपूर्ण राष्ट्र के व्यक्ति एक नागरिक एक समान है। आपको पूरे राष्ट्र में कैसे शांति स्थापित करना है, कैसे अहिंसा को बढ़ावा देना है, हिंसा को ख़त्म करना है, एक दूसरे को कैसे साथ में लेके चलना है, एक शांत एक व्यवहार और शांति वातावरण और शांति समाज की स्थापना, इस प्रकार की शिक्षा। लैंगिक मुद्दे मतलब कैसे लैंगिक विभेद कैसे अलग किया जाता है लड़कों को लड़कियों से, पुरुष को महिलाओं से, उसके मुद्दे क्या हैं, क्या कारण है, लैंगिक मुद्दे क्या हैं, लैंगिक मुद्दे का कारण क्या है और लैंगिक मुद्दों से क्या-क्या परेशानियां होती है, आपको ये पढ़ना है। समावेशी शिक्षा मतलब एक ऐसी शिक्षा जहाँ पे समान रूप से हर एक ऊंच नीच, ब्राह्मण वर्ग या दलित वर्ग, जो भी वर्ग हो, सबके लिए एक समान शिक्षा की जब बात की जाती है और एजुकेशन टू लिव टुगेदर, सबको एक साथ रह के शिक्षा, मतलब आपको इन बिंदुओं के बारे में पढ़ना है, ठीक है। और इसी से सवाल पूछे जाते हैं। मैं आप नज़र डाल लेते हैं कि कितने प्रश्न आते हैं, मैंने जो पॉइंट्स बताए उससे कितने प्रश्न आते हैं। तो आपने इसे यहाँ देखा वुड का घोषणा पत्र, मेकाले का विवरण पत्र, राष्ट्रीय शिक्षा नीति, और आपने यहाँ देखा बौद्धिक कालीन, मुस्लिम कालीन, वैदिक कालीन। तो चलिए एक बार नज़र मारते हैं कि कितने प्रश्न आते हैं इससे, पिछली बार कितने प्रश्न आए हैं दोस्तों। तो चलिए वहीं वापस आ जाते हैं अपने Telegram group में और वापस आ जाते हैं अपने फाइल में। और जैसे ही यहाँ पे हम फाइल पे क्लिक करते हैं, फाइल में आने के बाद आप देखेंगे अवध विश्वविद्यालय b.Ed second year का question paper 2021 का देख लेते हैं और इसी में देख लेते हैं कि कितने प्रश्न आए हैं। एक पेपर का मैं एग्जाम्पल दूंगा, आप और भी पेपर्स को यहाँ पे मिला सकते हैं, ठीक है। तो ये रहा हमारा थर्ड पेपर, ठीक है, third paper B.Ed second year 2021 contemporary Indian education and concern issue. चलिए इसमें मिला लेते हैं कि मैंने जो चीज़ें बताई उसमें से कितने प्रश्न आए। सबसे पहला ही प्रश्न आपको आ गया मुस्लिम कालीन शिक्षा की चार मुख्य विशेषताएं बताइए। मैंने कहा था बौद्धकालीन, वैदिक कालीन, मुस्लिम कालीन आ गया। दूसरा प्रश्न क्या आ गया? दूसरा प्रश्न वुड का घोषणा पत्र आ गया, ठीक है, आ गया वुड का घोषणा पत्र। चौथा प्रश्न देखिए, शिक्षा, शांति शिक्षा से आपका क्या तात्पर्य है? शांति शिक्षा आप लिख सकते हैं ना, वही प्रश्न आ रहा है दोस्तों। मैं एक पेपर का एग्जाम्पल दूंगा, आप इसको दूसरे पेपर से मिलाइएगा, ठीक है। समावेशी शिक्षा यहाँ भी पूछ दिया, इंक्लूसिव एजुकेशन। मैं आपको question paper का लाइव एग्जाम्पल दे देता हूँ, ठीक है। और इसमें आइए, ये तो पार्ट ए की बात हो गई। पार्ट बी में देखिए आठ नंबर में प्रश्न आपसे क्या पूछ दिया, भारतीय शिक्षा के संदर्भ में मैकाले का विवरण पत्र आ गया, आएगा भैया वही प्रश्न आएगा, मैं कह तो रहा हूँ, ठीक है। राष्ट्रीय शिक्षा आंदोलन का कारणों का उल्लेख करिए, मैंने कहा, मैंने पॉइंट्स बताए थे आपको, देखिए उस कहीं बाहर से नहीं आने वाला है। ये जो तीन यूनिट मैंने कवर अप करा दिया ना, यकीन माने आपको कम से कम फोर्टी नंबर और मैक्सिमम आपको सिक्सटी नंबर उसी से आ जाने हैं, ठीक है।
इस वीडियो को यहीं ख़त्म करेंगे। क्या देखते हैं कि और भी कुछ प्रश्न इससे आए हैं। देखिए आया 8 नंबर में आया, लैंगिक मुद्दे से आप क्या समझते हैं, भारतीय शिक्षा में कौन से वर्तमान में कौन से प्रमुख लैंगिक मुद्दे हैं, आया कि नहीं आया? आएगा, वहीं से आएगा, ठीक है। ख़त्म करेंगे इस वीडियो को। सेक्शन सी देख लेते हैं। देखिए 15 नंबर में पूछा होगा, यहाँ पे 15 नंबर में प्रश्न आए होंगे, ठीक है। 15 नंबर में देखिए क्या आया है, बताइए क्या आया है। बौद्धिक कालीन शिक्षा के उद्देश्य एवं आदर्शों का उल्लेख करिए, वहीं से प्रश्न आएंगे दोस्तों, आप ट्रस्ट कर सकते हैं मुझ पर, उन पॉइंट्स को आप ज़रूर पढ़िएगा, ठीक है। लास्ट देख लेते हैं, देखिए 1813 का चार्टर एक्ट, 15 नंबर की बात करूं, देखिए 15 नंबर में ये सवाल आ रहा है, तो मैंने जहां से बताया है अगर आप देखेंगे तो चार्टर एक्ट 15 नंबर, और आप यहां देखेंगे बौद्धिक कालीन शिक्षा 15 नंबर, 30 नंबर यहाँ हो गए। और अगर आप इधर आएंगे तो सेक्शन बी में आपको यहाँ पे मिल जाएगा लैंगिक मुद्दे, 8 नंबर यहाँ हो गए, 38 मार्क्स, 38 नंबर। अगर आप यहाँ देखेंगे तो आपका भारतीय शिक्षा, भारतीय शिक्षा आंदोलन के कारणों का उल्लेख करिए, ठीक है। 38 प्लस 8 कितना हुआ, 46 नंबर, 46 नंबर हो गए आपके। और देखिए 8 नंबर यहाँ भी जोड़ लिए, भारतीय शिक्षा में मेकाले का विवरण पत्र यहाँ भी आ गया, और पार्ट ए में भी देखेंगे तो आपको 2 3 1 1 नंबर के प्रश्न आ गए। मैं कह रहा हूँ दोस्तों इस वीडियो को ख़त्म कर रहा हूँ, आप ट्रस्ट करिए, इन 3 यूनिट्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही हैं, आप इसको आप इसको पढ़िए दोस्तों। और मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आपके पास प्रीवियस ईयर्स के question paper हैं तो उसको मिलाइए, आप देखेंगे इससे बहुत ज़्यादा प्रश्न आपको मिलेंगे। वो प्रश्न क्या है मैं एक बार फिर से रिपीट कर दूँ। पहले आप प्रॉमिस करिए कि आप सेल्फ स्टडी करेंगे, नोट्स बनाएंगे और पढ़ेंगे और मुझे टेलीग्राम पे भेजेंगे, ठीक है। वो 3 प्रश्न क्या है, बौद्धकालीन, मुस्लिमकालीन, वैदिककालीन के शिक्षाओं के आदर्श, उद्देश्य, विशेषताएं, आप पढ़ेंगे, जरूर पढ़ेंगे, ठीक है। चार्टर एक्ट क्या था आप इसको समझेंगे, मैकाले का विवरण पत्र क्या था, कैसे मैकाले ने प्रा-, प्राच्य पश्चात विवाद को हल करने के लिए एक विवरण पत्र जारी किया था, वुड ने क्या सिफारिशें करी थी भारतीय शिक्षा में सुधार के लिए, और राष्ट्रीय शिक्षा आंदोलन यानी कि नेशनल एजुकेशन मूवमेंट का क्या, अ, कारण था और उसकी क्या प्रभाव पड़ा, गोखले बिल और वर्धा शिक्षा योजना क्या था, पढ़ेंगे आप, पढ़ेंगे, बहुत सही। आप प्लीज़ इसको जरूर पढ़िएगा। मैं वीडियो को ख़त्म करता हूँ यहीं पे, और आपको इसमें यूनिट 4 में, अ, साथ रहने की शिक्षा या फिर आप इसे को एजुकेशन सिस्टम भी, अ, एजुकेशन सिस्टम कह सकते हैं, शांति शिक्षा, जेंडर इशू, लैंगिक मुद्दे और समावेशी शिक्षा, आप इसको को कवर अप करेंगे करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। ऐसे ही वीडियोस बना के रखा हूँ, टॉपिक्स बना कर, जैसे कि वुड का घोषणा पत्र, मैंने इसके बारे में वीडियोस बना रखे हैं, ठीक है। इसके अलावा भी आपको और वीडियोस मिल जाएंगे, जैसे मैकाले का विवरण पत्र, ठीक है। तो हर एक पॉइंट्स पे मैं कोशिश करूँगा कि वीडियोस बना दूँ, और कुछ वीडियोस मैंने ऑलरेडी डाल रखा है। बस आपको क्या करना है दोस्तों, आप यकीन माने बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इन पॉइंट्स को कवर अप करिए, सेल्फ स्टडी करिए, किसी और दूसरे टीचर के यूट्यूब से भी आप देख सकते हैं अगर मेरी वीडियोस आने में लेट हो रही है तो, ठीक है। आप इन 3 प्रश्न को यूनिट 1 में कवर अप करिए और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट इनको पढ़िए, और साथ ही साथ इन 4 पॉइंट्स को बस आसानी से समझ जाइए, क्योंकि ये एक ऐसा पॉइंट्स है, एग्जाम्पल के तौर पे समावेशी शिक्षा, ठीक है, इंक्लूसिव एजुकेशन। एक और इस पॉइंट है जैसे एजुकेशन टू लिव टुगेदर, इसका मतलब ना यहाँ पे हम क्या कहते हैं को एजुकेशन सिस्टम।
को एजुकेशन सिस्टम मतलब जहाँ पे लड़के और लड़की एक साथ पढ़ते हैं। तो ये एक ऐसा पॉइंट है, ऐसे इंटरेस्टिंग टॉपिक है जो आपके लाइफ से रिलेटेड है। आपको ईजिली आप बिना पढ़े भी लिख सकते हैं, लेकिन बस एक बार पढ़ लेंगे तो वो चीज़ें ध्यान में आ जाएंगी, ठीक है। देखिए हमारे पास एक टीम है, मतलब हम एक ना दोस्त की तरह यहाँ पे पढ़ते पढ़ाते हैं। मैं कभी अपने आप को ट्रीट नहीं करता कि मैं एक टीचर हूँ। और ख़ास बात मैं कह दूँ कि पूरे वीडियोज़ में मैंने कभी आपसे नहीं कहा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, कहा नहीं कहा। आपको जानकारी अच्छी लगी, पढ़िए, मेहनत करिए और इस जानकारी को दूसरों तक शेयर करिए ताकि वो उनके बच्चे के पास ये पहुंच जाए, क्योंकि बहुत कम सपोर्ट है b.Ed के लिए। अब I don't think कि there are so much people who share and talk about the b.Ed second year और b.Ed first year about doctor Ram Manohar Lohia University. Still I do, I try, क्योंकि मेरे पास मुझे मज़ा आता है रिसर्च करने में, पेपर पढ़ने में और पढ़ने पढ़ाने में मुझे मज़ा आता है। So that's why I make some videos. I really hope कि this video was helpful for you and if it was do like subscribe. Okay, please channel से जुड़े रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। ख़त्म करते हैं इस वीडियो को। उम्मीद है दोस्तों चीज़ें समझ में आई होंगी। प्लीज़ आप इन क्वेश्चंस को प्रिपेयर करिए। मैं अपने स्तर से वीडियो बनाऊंगा, लेकिन मेरे भी वीडियो का इंतजार मत करिएगा। आप पढ़िए, अपने स्तर से पढ़िए, नोट्स बनाइए, मुझे टेलीग्राम पे भेजिए। और जिस, अ, Telegram group की बात कर रहा था उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिला होगा, आप उसे प्लीज़ क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। ख़त्म करेंगे यहीं। जय हिंद, जय भारत। पढ़ते रहिए, पढ़ाते रहिए, खुश रहिए, दोस्तों तक शेयर करिए। बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद।